This is U K zero seven rider A K A Anurag Dobhal. ये एक समय पर काफी पॉपुलर और लोगों के काफी ज्यादा पसंदीदा यूट्यूबर हुआ करते थे, बट अभी देखिए तो his reputation is totally destroyed. इनके वीडियोस के कमेंट्स खोलोगे तो लोग इन्हें जोकर बुलाते हैं और, और अगर इंस्टाग्राम पे चेकआउट करें तो वहां पे भी लोग इन्हें ट्रोल कर रहे हैं। इवन सलमान खान ने भी U K zero seven rider का मजाक उड़ाया था, वो भी नेशनल टेलीविजन पर। चलिए आज के वीडियो में let's find out कि कैसे मोस्ट लव्ड से मोस्ट हेटेड मोटो व्लॉगर बन गए Anurag Dobhal. U K zero seven rider को स्टार्टिंग से ही बाइक का शौक था, लेकिन फैमिली की कंडीशंस अच्छी नहीं थी, सो that's why कि वो एक अच्छी बाइक परचेज नहीं कर पा रहे थे। और U K zero seven rider ने अपना करियर यूट्यूबर से नहीं बल्कि एक टीचर से स्टार्ट किया था। वो बच्चों को ट्यूशंस दिया करते थे और उनसे जो भी पैसे आते थे उन्हें सेव किया करते थे। और ऐसे ही धीरे धीरे कर करके उन्होंने एक लाख रुपए जमा कर लिया था और उन्होंने सोचा था कि उस पैसे से वो बाइक ले लेंगे। बट उस टाइम के टी एम बाइक का जो कॉस्ट था अराउंड, जो ऑन रोड प्राइस वो है दो लाख के अराउंड पड़ता था। तब उनकी मदर ने उन्हें सपोर्ट किया और अपने सेविंग्स से एक लाख रुपए निकाल के दे दिए। और उसके बाद उन्होंने अपना चैनल भी ओपन कर लिया और उसमें मोटो व्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दिया। बट इनिशियली इतने व्यूज नहीं आए, बट धीरे धीरे व्यूज भी आने लगे और कुछ महीनों बाद तो उनका एक सीरीज काफी ज्यादा वायरल हो गया। एक्चुअली उन्होंने लेह लद्दाख विजिट किया था अपने बाइक से और ये जो वीडियो थी इतनी ज्यादा पॉपुलर हो गई कि इंटरनेशनली भी लोग इन्हें देखने लग गए थे। और जस्ट because of that उनके काफी ज्यादा सब्सक्राइबर इंक्रीज हुए और उनसे वो पैसे भी कमाने लग गए थे। और फिर आया लॉकडाउन, जिसमें उनके जो सब्सक्राइबर्स हैं, सब्सक्राइबर्स काउंट्स वो बढ़ने लगे और एक डिसेंट अमाउंट ऑफ सब्सक्राइबर्स उन्होंने गेन कर लिया। और उसी समय पे ही he won a contest hosted by Flying Beast और the same day he met him. उनको यूट्यूब देखने वाले थोड़े और लोग जानने लग गए जब उनका एक कंट्रोवर्सी हो गया एक और यूट्यूबर आमिर माजिद के साथ। एक्चुअली जो कंट्रोवर्सी थी इसका रोल प्ले इनके जो यूट्यूब करियर है उसमें बहुत बड़ा था, जस्ट because कि हर रोस्टर और हर न्यूज चैनल इस कंट्रोवर्सी के बारे में ही बात कर रहा था। Actually there was literally the war going on YouTube. ये कंट्रोवर्सी एक्चुअली तब स्टार्ट हुई थी जब आमिर माजिद और यूके जीरो सेवन और उनके पापा एक साथ राइड पे गए थे। And according to U K zero seven rider अपने पापा के कारण वो बाइक धीरे धीरे चला रहे थे और आमिर माजिद को उनके पापा के कारण धीरे धीरे बाइक चलाना पड़ रहा था। बट आमिर माजिद को राइड जल्दी कंप्लीट करनी थी और वो आगे चले गए और इसके बाद ही कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई। और जस्ट इस कंट्रोवर्सी के कुछ दिन बाद ही आमिर माजिद ने एक डिस ट्रैक लॉन्च किया था on U K zero seven rider. और इसके बाद U K zero seven rider अपने वीडियो के थ्रू ये बताते हैं कि किस तरह से जो लोग हैं और उनके सपोर्टर हैं आमिर माजिद के, बेसिकली वो रेसिस्ट हो गए उनके और उनके गर्लफ्रेंड के बीच।
Actually U K zero seven rider की जो गर्लफ्रेंड है साव्या राइट्स, जी हाँ, वो भी एक वीडियो बनाती है in support of U K zero seven rider, और that's why Aamir Majid जो है वो ऑफेंड हो जाता है और जो उसके सपोर्टर हैं वो ट्रोल करना स्टार्ट कर देते हैं उसकी गर्लफ्रेंड को भी। After that U K zero seven rider के सपोर्ट में सम्राट भाई, एलविश यादव और लक्ष्य चौधरी भी एक वीडियो जारी करते हैं। और आफ्टर that controversy तो खत्म हो गई थी जितना मुझे पता है, बट उसके बाद हुआ क्या कि जो बाबू भैया हैं बेसिकली उनका ब्रेकअप हो गया अपने गर्लफ्रेंड के साथ और उनकी प्रॉब्लम्स खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। और basically U K zero seven rider का कहना यह था इस मैटर में कि वो साव्या राइट्स के लिए स्टैंड तो ले रहे थे, बट जो साव्या राइट्स है वो ही इस कंट्रोवर्सी में जब ये कंप्लीट हुआ तो उनके जो दुश्मन थे उनके साथ जाके मिल गई थी और उनके अगेंस्ट हो गई थी। पॉडकास्ट में उन्होंने ये बताया कि जो उनका ब्रेकअप हुआ इस कारण वो पंद्रह बीस दिन के लिए डिप्रेशन में चले गए थे, बट लोग उन पे बिलीव नहीं कर रहे थे और उन्हें ट्रोल कर रहे थे कि पंद्रह बीस दिन का कौन सा डिप्रेशन होता है। और हाँ, अगर आप सोच रहे हैं साव्या राइट्स का क्या हुआ, तो according to this comment U K zero seven rider के पास उनका पासवर्ड था, उन्होंने सारे वीडियोस डिलीट कर दिए और अब वो चैनल भी बंद हो चुका है ऑलमोस्ट। और एक्चुअली अनुराग ने उनको इग्नोर किया था, ना कि साव्या ने। और इस कंट्रोवर्सी के बाद साव्या कहीं दिखी नहीं क्योंकि उन्होंने मोटो व्लॉगिंग छोड़ दिया था और इवन मोटो व्लॉगिंग ही नहीं, उन्होंने अपनी कंट्री भी छोड़ दी थी। और हाँ, let's support हर, उन्होंने अभी फिर से स्क्रैच से स्टार्ट किया है और ये उनकी आईडी है और उन्होंने अपना पीओवी अपने इस वाले वीडियो में बता के रखा है। बट मुझे क्या है ना, नेपाली पूरी तरह से आती नहीं है। अगर आप लोगों को आती है तो आप लोग इसे पढ़ के मेरे को भी कमेंट में पिन कर दीजिएगा इसका मतलब। बट हाँ, पॉइंट यही है कि इस कंट्रोवर्सी के बाद वो गायब हो गई। इस इंसिडेंट के बाद U K zero seven rider के करियर में बहुत बड़ा दाग लग चुका था। जी हाँ, मतलब आप जिसके साथ एक लंबे टाइम तक रिलेशन में थे according to roaster and other YouTubers, आप
और आप जब उससे शादी भी करने वाले हो।
बट एनीवेज, इससे भी ज्यादा दाग तब लगा जब उन्होंने एक स्मॉल शॉप ओनर को डिफेम किया। फोर्टीन प्रो मैक्स लॉन्च हुआ था तब U K zero seven rider ने करण करके एक भैया से ये फोन परचेस किया था। अब जो करण भाई हैं वो बेसिकली हरिद्वार में एक दुकान चलाते हैं केस एंड कवर करके। एक्चुअली इन दोनों का रिलेशन पहले काफी अच्छा था। जब iPhone thirteen pro max launch हुआ था तब भी आईफोन थर्टीन प्रो मैक्स की जो डिलीवरी है रात को साढ़े बारह के अराउंड करण जी ने उनको की थी। बट एक्चुअली इस पर प्रॉब्लम हो गई। U K zero seven rider को एक्चुअली चाहिए था आईफोन फोर्टीन प्रो मैक्स का वन टी बी वेरिएंट, but उस टाइम अवेलेबल नहीं था वन टी बी का वेरिएंट, उनके पास अवेलेबल था one twenty eight G B का वेरिएंट। इनके अच्छे रिलेशंस के कारण करण भाई ने उन्हें ऑफर किया कि आप ये फोन ले जाओ, आपको जो व्लॉग करना है आप करो, बता दो अपने ऑडियंस को कि मैंने फोन परचेस कर लिया है और जब मेरे पास वन टी बी वाला वेरिएंट आ जाएगा तो आप मुझे फोन रिटर्न कर देना, मैं आपको वन टी बी वाला वेरिएंट दे दूंगा। As we seen U K zero seven rider vlog, basically उन्होंने कहा था मैंने एक टी बी वाला वेरिएंट लिया है, बट उन्होंने one twenty eight G B वाला वेरिएंट लिया था।
जब करण जी ने U K zero seven rider को फोन दिया तब एक कंडीशन रखी कि आप इसमें सिम इंसर्ट मत करिएगा, लेकिन हुआ क्या कि जो U K zero seven rider है उसने फोन में सिम इंसर्ट कर लिया। अब सिम इंसर्ट करने से जो फोन है वो सेकंड हैंड हो गया। अब anyone with the common sense ये समझ सकता है कि जो फर्स्ट हैंड फोन है कंपेरेटिवली सेकंड हैंड फोन से वो महंगा ही होता है, ठीक है, चाहे वो एक दिन भी पुराना क्यों ना हो, अगर सेकंड हैंड है तो सेकंड हैंड है। तो यहाँ प्रॉब्लम यही हुई कि फोन सेकंड हैंड हो गया। और आफ्टर ऑल this जब U K zero seven rider वो फोन लेके वापस करण के पास गया कि ये फोन वापस ले ले और वन टी बी वाला फोन मुझे रिटर्न कर दे, तब उसने चेक किया कि इसमें तो सिम इंसर्ट हो चुका है। तब उसने बताया कि अब ये फोन सेकंड हैंड हो गया है भैया, अब इसकी वैल्यू जो लगेगी, जो मेरे को लॉस ना हो, मैं उतनी काट के आपको दे दूंगा, या फिर वन टी बी वाले में से उतना रिड्यूस कर दूंगा जिसमें आपका भी लॉस नहीं होगा, मेरा भी लॉस नहीं होगा। अब एक्चुअली जब शॉप वाले ने फोन वापस नहीं लिया तो U K zero seven rider ने क्या किया कि अपने व्लॉग को स्टार्ट किया और अपने व्लॉग के थ्रू लोगों को ये बोल दिया कि ये बंदा फ्रॉड है, यहाँ से कोई कुछ परचेज ना करे।
से देख रहे हैं ना, मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बता रहा हूँ, ये केस एंड कवर करके एक शॉप हो गया हरिद्वार में, ये एक नंबर का फ्रॉड है। इस नम, इस बंदे ने मेरे डेढ़ लाख रुपए भी लिए, इस बंदे ने मेरे से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डेढ़ लाख रुपए लिए, ना मेरे को मेरा फोन दिया, ना मेरे साथ ना मेरे को मेरा फोन दिया गाइस। और उसके बाद you know the thing is you know अरे बुलाओ बुलाओ आप बुलाओ पुलिस को, बुलाओ पुलिस को।
And after this incident actually ऐसा ही एक और इंसिडेंट हुआ जब उन्होंने एक मीटअप ऑर्गेनाइज करवाया बिहार में, और मीटअप को मैनेज और ऑर्गेनाइज करने के लिए जिन लोगों को उन्होंने रखा, उन्होंने अपने वीडियो के थ्रू बताया कि वो लोग जो हैं प्रोफेशनल नहीं है और उन्हें काम करना नहीं आता है। अब U K zero seven rider के वीडियो के आने के बाद जो ऑर्गेनाइजर्स थे उन्होंने भी एक वीडियो बनाया और उसके थ्रू बताया कि एक्चुअली it was him कि उन्हें एक पेड मीटअप में दोबारा से जाना था, इसलिए उन्होंने इनको ही डिफेम कर दिया। Actually U K zero seven rider ऐसे अनऑर्गेनाइज्ड जो मीटअप्स है बेसिकली वो कई बार करते हैं जहाँ पे किसी भी तरह का जो लॉ अमेंडमेंट्स है वो चीजें काम नहीं करती है, और इन मीटअप्स में जब पुलिस आ जाए तो बाबू भैया पुलिस को ही थंबनेल में लगा के पुलिस को भी बदनाम कर देते हैं। अब ऐसे मीटअप्स में भगवान ना करे कोई एम्बुलेंस आ जाए तो वो फंस सकती है, किसी को इंपॉर्टेंट मीटिंग में जाना है तो वो नहीं जा पाएगा, एग्जाम्स में नहीं जा पाएगा बंदा। और एक्चुअली ये इलीगल है इंडिया में, और आप करोगे तो पुलिस आ जाएगी। अगर आप पुलिस आ जाएगी तो बाबू भैया है जो आपको थंबनेल में लगा देंगे और पुलिस की इमेज भी खराब कर देंगे। <laughs> बट रिसेंटली अभी ये पता लगा है मुझे व्लॉग्स के थ्रू ही उनकी कि जो बाबू भैया हैं अब ऑर्गेनाइज्ड मीटअप्स कर रहे हैं इन्फॉर्म करके लोगों को। बट एक्चुअली ये जो मीटअप्स होते हैं ये पूरी तरह से बिजनेस मॉड्यूल होता है। जो सौ लोगों को इन्वाइट करेंगे उसमें से अस्सी के अराउंड जो लोग होंगे वो वीलॉग करेंगे। ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। U K zero seven rider basically speeding भी करते हैं। चलिए इस टॉपिक के बारे में अभी जो thugesh ने लफड़ा सेंट्रल स्टार्ट किया है उस शो में उन्होंने बात करी, बट इसके अगेंस्ट में उनका जो रिएक्शन था लिटरली बहुत ज्यादा स्टूपिड था। उन्होंने बोला कि ओवर स्पीडिंग तो सबको ही करते हैं बट नहीं है जस्ट because कि कैमरा नहीं लगा होता है।
और इवन मंद बुद्धिपना की ये भी हद है कि आप खुद ही बताते हैं कि कोई जब नई बाइक या कार परचेस करते हैं, चाहते हैं कि उसे एक्सपीरियंस करे, खुद बताया उन्होंने उसे मैक्सिमम स्पीड पे चला के कैसा फील होता है। Literally this is totally stupid. इसलिए जो मोटो व्लॉगर्स हैं उनको ये पता नहीं होता कि ओवर
ओवर स्पीडिंग से क्या हो सकता है।
जस्ट कोई अगर हमारे सामने
सामने आ गया तो उसकी जान भी जा सकती है।
हो सकता है, घर में सिंगल अर्निंग मैन हो सकता है, कोई भी हो सकता है, उसे हमसे टक्कर लग गई और उनकी डेथ हो गई, तो उनके पीछे जो लोग हैं उनका क्या होगा।
और एक्चुअली पहले ये हो चुका है पास्ट में, आप लोगों को पता होगा प्रोबेबली कि मैं किस यूट्यूबर के बारे में बात कर रहा हूँ,
और उसके बाद वो जो गाड़ियां परचेस करते हैं उनके बारे में ये बात किया, किस तरह से वो गाड़ियां परचेस करते हैं और थंबनेल किस तरह से क्रिएट करते हैं और किस तरह से मतलब लोग अटेंशन मतलब जनरेट करते हैं लोगों का। But actually I don't have any problem कि वो किस तरह से क्लिकबेट बनाते हैं अपने थंबनेल को, क्योंकि सारे यूट्यूबर्स यही चाहते हैं कि किसी तरह से उनका वीडियो वायरल हो जाए। तो ये एज सच कोई मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। गाड़ियों की बात कर ही रहे हैं तो एक जो यूट्यूबर है मैक्सटन, बेसिकली उन्होंने U K zero seven rider की जो कार परचेज वाली स्कीम है उसके बारे में खुलासा किया है। हाँ, बट मैं मतलब कंफर्म नहीं करता हूँ चीज़ों को, बट जो भी है जो मैक्सटन है उन्होंने एक ट्वीट किया कि इस पॉडकास्ट के बाद जो basically U K zero seven rider है उन्होंने पांच बार उन्हें पोक किया जस्ट because कि उन्होंने ये नॉलेज शेयर किया था। इस पॉडकास्ट वीडियो के रिटर्न में जो U K zero seven rider है उन्होंने बोला कि ये सारी गाड़ियां जो हैं ये मैंने खुद परचेस की है और ये सारी मेरे घर पे खड़ी हैं। आप लोगों को क्या लगता है, आप अपना comment प्लीज नीचे डाल सकते हैं इसके बारे में। और अब एक्चुअली जो इनके ऊपर फाइनल बेसिकली जो इनके डाउनफॉल का रीजन बना सबसे बड़ा, वो है बिग बॉस। बिग बॉस में जाना इनके लिए बहुत गलत साबित हुआ इनके करियर के लिए। बेसिकली बिग बॉस में जाने के बाद हर प्लेटफॉर्म में इनको बस एक ही नाम से पुकारा जा रहा था।
J O K E R joker.
चलने के कुछ दिन बाद ही उन्होंने एक डिस्ट्रैक्ट निकाल दिया बिग बॉस के ऊपर, और इसके रिस्पॉन्स में सलमान खान ने फिनाले के दिन basically U K zero seven rider का मजाक उड़ा दिया था, वो भी नेशनल टेलीविजन।
उसके बाद उनके ऊपर बहुत सारे रोस्ट वीडियोस बनने लग गए, जी हाँ, जिससे उनकी रेपुटेशन और खराब हो गई। और उसके बाद उन्होंने मुनव्वर को बॉक्सिंग मैच के लिए चैलेंज कर दिया। मतलब हर चीजें जो है इनकी वो नेक्स्ट लेवल की तरफ ही जाने लग गई थी। मुनव्वर ने इसका रिप्लाई ही नहीं किया। यही था दोस्तों आपके प्यारे बाबू भैया का पूरा पूरा लाइफ जर्नी और उनके डिक्लाइन का कारण। अभी उनकी जो वीडियोस हैं वो भी डाउन जा रही है और ओवरऑल उनका करियर भी डाउन जा रहा है। बट हाँ, उन्होंने इतना तो अर्न कर लिया है कि अब आगे कुछ ना कुछ कर ही लेंगे। तो बेसिकली आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में आप अपना comment जो है वो प्लीज ड्रॉप कर दीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।